हलो स्टूडेंट्स आज इस वीडियो विच अपां कुछ एन्वार्मेंटल इशूज वारे गल करांगे जिस विच की क्लाइमिट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग, उजोन लियर टिप्लीशन हते नुकलियर एक्सिदेंट्स दी गल करांगे पहला हैगा क्लाइमिट चेंज, अपां देख रहे हैं कि जिते कुदर्ती साधना दी काठ हो रही है, उत ही ओद्योकिक विकास अते शेरी करन हो रही है, लेकिन इन्हें सारे कारजा करके जलवायू विच भी तबदीली आ रही है, तर्तिदी सुरुख्या करन वाली जड़ी ओजोन लेयर है, ओवी खतम हुंदी जा रही है, कारज़ा एक साइड अते ओद्योकिक गैसा ने वातावरंड विच बहुत ज़ादा अनुपात विजवत गहियाने, जिसकर के जलवायू विच तबदीली आ रही है, तुआ, मिटी, गंदगी, एक कूडे आदी जड़े प् रहे ने, वातावरंड दा आपमान लगातर वद रही है, जिड़ी हिम नदिया ने उना दी बरफ पिगल रही है, जिसकर के हड दे चांसे जड़े ने वद गएने, ते दूसरे पास से किसे किसे जगा इस तरह दे हलात भी हो जन देने, के उथे सोक्का पैन दे असार बन ज चांस हो जन देने, नाल देखन वीच एवी आया है कि सर्दी दा मौसम जड़ा है उच छोटा हो गया, ते गर्मी दा मौसम लंबा हो रहा है, ते किते किते जड़े ठंडे देशने, उथे सर्दियां वीच जड़ा जीवन है, उबहुत जादा कई वार डामाडोल हो जन दा है, बहुत जादा परवावित होंदा है, तापमान देवादे दे कारण वनस्पती यते जीवजन्तु भी परवावित होंदेने, जेड़ा परिस्थितितिक परवंध है, जेड़ा परिस्थितिक तंत्र है, उस विच्वी असंतुलन आया है, एकोलोजिकल बैलेंस बिगड कर रहा है, फिर कुछ नदियां दे जेड़े डेल्टा ने, या फिर कई द्वीब सूने, उना दे दूबन देवी असार हो जानते ने, फिर जेरा खान योग पदार्ति काठ हो रही है, ते हैजा या पीलिया या मिलेरिया दूशित पानी होंद कारण जेड़िया बिमारिया जने ओ वी वद जान गिया जदों जल्वायू विच बहुत जादा परिवर्तन हो जाएगा, फिर जल्वायू विच जड़ा परिवर्तन है, इस तो बच्या की में जा सकता है, पहली गलता है कि जल्वायू परिवर्तन दे कारना अते परभावाना लुका नूँ परिवर्तन साथे जिंदगी नूँ साथे जड़ी रोज मर्रादी जिंदगी है उनूँ की में परभावित काते आया, फिर प्रदूशन अते जड़े अबाती नूँ काटकरन वाले कारक ने उना प्रतिस अनू प्रयतिन शील होना चाहिए, फिर जड़ी फसली वी पिंता ह स्ली उसनों योजना बत तरीके नाल अपनावना चाहिए, विकास दे जड़े कारझ ने उनानू कुदरती प्रनाली दे नाल एक सूर्ता विच लेके आना चाहिए यनि कि एन्वार्मेंट नू इन्वार्मेंट दे नाल मिलके अपने विकास दे कारज नू जदू उना दे नाल एक सूर्था विछ इंप्लीमेंट करांगे तो वस नाल वातावरण नू काथ नुकसान होएगा ति जदू वी किसे चीज वारे जागरूगता पैदा करनी हुं तो हमेशा जिडिक्षन संस्थान ने उनानू एह कारच दित्ता जानदा है तो इसलेई विद्यार्थियां आदे आपका अते समाध से भी जडि संस्थावा ने उनानू वद्थ वद्थ लोकानू वातावरण प्रती सुचेत करना चाहिदा है वातावरण दियां समस्यामा ब जाहें एस दा वत्तवाद इस्तिमाल करना चाहिदा है फिर जिडि वड़े देश ने या विक्सित देश ने उनानू एत्यान विच रखना चाहिदा है कि जए अटॉमिक बॉम्स ने या न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट्स ने उना ते पाबंदी लगाई जाए नेक्स टाई, पराली साडन, ओजोन लियर डिप्लीशन, रेडियो एक्टिव प्रदूशन अते ग्रीन हाउस इफेक्ट इना कारणा करके जिडि समुची तरती है उस्ता दापमन दिनो दिन वददा जा रहा है सूरज तों उर्जा लैनू प्रंत जो उर्जा तरती रिलीज कर दी लिए उसनों वायू मंदल विच जेडिया गैसा ने अते जडिया मिट्टी देकण ने उसनों एब्जॉप कर लन देने ते वायू मंदल तरती दी द्वारा ए रिलीज कीति गई जेडि उर्जा है उस कारण गरम हो जान्दा है उन उर्जा सोखण वालीया जेडिया वी कहा चंदा है इना दी मात्रा विच वादा हो रहा है डेली ही बहुत जादा गैसिस जड़े ने वातावरण विच रिलीज हो रही याने जिस करके विश्व या पी तापन विच वादा हो रहा है ते साइंटिस्ट दे अकॉर्डिंग एस सदी दे अंत विच 3.5 डिग्री सेंटिग्रेट तो लेके 10 डिग्री सेंटिग्रेट तक तापन विच वादा हों दे चांसिस हन हुन अपना इस स्लाइड विच देख सकते हैं कि किस तरह हुमन इंफ्लेंस करके जड़ी ग्रीन हाउस गैसिज ने वह बहुत जादा एट्मोस्फिर विच वद गीयाने जिस करके जड़ी रिडियेशन्स है सूरज द्वारा जड़ियां इंफरनेट रिडियेशन्स अर्थ जड़ी आंदियाने ओं तर्ती ते ही ट्रैप होके रिजन दियाने जिस करके तर्ती दा जड़ा तापमन है वह बहुत जादा वद रिया एं इस दे कारण की किने पर डिसकस करांगे पहला था हो गया जंगला दी कटाई जंगला दी कटाई करके विश्वत्री जड़ा बहुत जादा वादा हो गया है इस करके बहुत जादा जड़ी कारबन डाएकसाइड है वह बहुत जादा एटमोस्फिर विच रिलीज हो रही है फिर बालन दी खपत दे कारण स्टबल बर्निंग दे कारण अते प्रदूशन अते रेडियो रेडियेशन दे विच वादा ह हो गया है जिस करके ग्लोबल वामिंग हो रही है उन इस दे पर बाव की पैरे ने एक ता जलवायू विश परिवर्तन हो गया गर्मी विचवादा हो गया फिर बर्फ पिगल रही है जिस करके समुत्र दा जड़ा जल पदर है वो वद रहा है बारिशां भी इंक्रीज हो रही हो गया है फिर इक तरफ बारिशां दे वादे दी गाल करने हैं हडा दी गाल करने हैं दूसरे पास से एन्ना ज्यादा एंवायर्मेंटल जोडा एकोलोजिकल इंबैलेंस है उन्ना इनक्रीज हो गया है कि दूसरे तरफ सोके दे चांसिस भी बहुत जाधा हो गये ने house gases नो कट कीता जाए जिसले असी की कर सकते हैं कि गड़ियां दी वर्तों नहीं करनी चाहिए थी वद तो वद जे किते जाना भी है तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट दी वर्तों करनी चाहिए थी है साइकल दी वर्तों करनी चाहिए थी है लोका नो जागरू करना चाहिए है कि ज जिड़ा population ते pollution control है इस ते भी त्यान देना चाहिदा है ये सारे जिड़े efforts करके असी अपनी तर्ती नो global warming तो बचा सकते हैं नेक्स टॉपिक है ओजोन परत्ता नश्ठ होना यानि कि ओजोन लेयर डिप्लीशन ओजोन परत्त तर्ती दे वायू मंडलता ओ विस्सा है जिस विच की ओजोन गैस बहुत अधिक मात्रा विच हुंदी है ते जिसदा रसाइनिक फॉर्मूला ओ थ्री है ओजोन परत्त स्टर्जन वीच आ रहा है कि सीदा डिप्लीशन वीच चेख हु रहा है यानिक ऐध जाधा एक्टिफ हुन देने कि एक क्लोरीन प्रमानु चेड़ा है वो स्ट्रेटोस्फियर विच हटाए जानतों पहला ही एक लगतो वद ओजोन अनुआनु नश्ट कर देन्दा है जिस करके ओजोन नुँ कुदर्ती तौरते वी बचाए जान नालों ज्यादा तेजी नाल नुँ नश्ट कर रहा है जोन पर अधिन नश्ट हूं दे कारण ने या उते पदला हूं दे मोख कारं की ने एकता जिड़े है निर्मित रसाइना धी फ़रतों फिर AC तो जेड़ी gases निकल देने या रेफरिजडेटर तो जेड़ी gases निकल देने ए ख्लोरो फ्लोरो कार्बन स्थियां हुंदियां ने अथे हेलोजंस हुंदेने जेड़े की ओजोन लेयर दे नाल जाके रियक्ट कर देने अथे ओजोन दे अनुने उनानु तोड़ दन देन ये पदार्फ जेड़े ने वायू मंडल विच काफी देर तक रहन देने ते ये लगबग 100 साला तक इना दी होंद वायू बातावरण विच रहन दी है जिस करके एहे बहुत जादा नुकसान कर रहे ने ओजोन लेयर नुन है ओजोन लेयर डिप्लीशन दे नकरात्मक प्र प्रभाव उजोन परद्दा नष्ठ होना तरती दी सता ते अल्ट्रावालट रिडिशन्स दी जेड़ी पतरता है उनु वदा रहा है जो कि मनुख की सेथली बहुत जादा नुकसान दे है ये इस नाल चमडी दा कैंसर होंदा है अखान दे विच मोधिया बिंदी रमजा जान दियाने ते अल्ट्रावालट रिडिशन्स मनुख दे नाल नाल पॉद्यां दे वी बहुत जादा प्रभाव पांदी है बोना बहुत जादा नकरात्मक असर हुंदा है ते खेती बाड़ी दे जड़े उत्पादक ने ओ वी कट जान दे इस तरकी अगला ऐसी ड्रेन की में बंदी है प्रदूशन दे वदन दे नाल कुछ हानी कारक गैसा अते रसायन जड़ेने ओ बारिश दे पानी दे नाल मिल जान देने इसनों तेजाबी वर्खा किया जान दा है ये वर्खा ठंड ता नहीं देन दी बलके कई तरन दी बमारियां बदा दन द दियाने ओ जदों पानी दे नाल मिल दियाने ता सल्फ्यूरिक एसिड नाइट्रिक एसिड वर्गे तिजाब जड़ेने ओ बन जान देने जड़े की नीद पानी नाल मिलके ओ दे नाल कुलके तिजाबी वर्खा बनके तर्थी दे ओपर डिग देने इना दे परबाब पोशक वैल्यू है उसनों खतम करतेंदी है इस करके जड़े प्लांट्स दे पत्ते ने उना विच छेद हो जन्दे ने जिस करके प्लांट्स दा जड़ा फोटो सिंथेस दा प्रोसस है वो रुख जन्दा आते उना दा पोजन बनावन दी जड़ी प्रक्रिया है फोटो जड़ी वर्खा खराब करदन्दी है बरबाद करदन्दी है इस करके पूरा जड़ा परस्थितिक तंत्र है ओ डिस्टरफ हो जन्दा है कई तरह दियां बिमारिया ने जेडियां ओ पैदा हो जन्दियां ने अधे जेड़ी साधी फूट चेन है ओस विच वी इहे लेकिन रेडियो एक्टिव प्रदूशन जिड़ा है बहुत ही खतरना कुंदा है इस दा एक्जामपल अपा देख सकते हैं जिमें की जपान विच हिरोशिमा ते नागसाकी ते जड़ा इस दा जड़ा असर है ओ पीडियां तक देख्या जा सकता है पीड़ी दर पीड़ी एस दी जड़ी विनाश लीला है उसनों देख्या जा सकता है इटमिक रिडियेशन्स जेडियांने ओ साड़े शरीर चल्ग श्रावा स्किन है ते कई तरह धियां बिमारें लग जांदियांने कैंसर या हौर चेड़े विकार ने ओ साड़े शारीनों खराब करत देने इस दे प्रबाव दिखे जा सकते ने जिमें कि इस नाल बड़े पदर ते पहला ते पहला ते जानी ते माली नुक्सान होंदा है तो दूर दूर तक जेड़ी तरती है, जेड़ी जमीन है वो बंजर हो जान दी है सेहधियां समस्यावा आजन दियाने गंबीर बिमारियां आजन दियाने इस तो इलावा जेड़ी साड़ी इनहेरेटेड या अनुवशिक दौर जेड़ी बिमारियाने ओ भी हो जन दियाने पेरेंट्स नू जेनिया प्रॉब्लम्स हुन दियाने वो फर्दर उना दे बच्यां विच भी अगे ट्रांसफर हो जान दियाने फिर फसल दे फसल ते जीव जन्तु भी ब्रवाद हो जान देने ते परमानू तम आक्यां दे नाल आग लग जान दिया और ते बहुत जादा ह दिया के नुखसान हुनदा है तै एस दा अफर बहुत दूर-दूर तक देखा जा सकता है साधे को लेछन दे बहुत सारे एक्जांपल्स भी है कि ने जीडे की निउकलियर एक्सिदेंट दें पहत जाता नुकसान हुंदेने वनानु दर्शान देने। उन नुकलियर एक्सिदेंटस ने वनानु उना तो बचन दे उपाई की मैं। पहला ता है कि परमानु तुमाक्यां तो बचनले योग सुरख्या प्रबंद होने चाहिए देने, फिर परमानु उज्जा पैदा करन तो बाद जेड़ा बचा खुचा कूडा करकट है, उस नुवी सही तरीके नाल नश्ट कर देना चाहिएदा है, बहुत जादा एक्सरेज या रेडियो थेरपी या रेडियो आइसोटोप्स दे जड़े प्रयोग है, उना तो बचना चाहिएदा है, अटॉमिक हथियार जेड़ेने, उना दे निर्मान ते या उना दे परक ते या उना दे विकास दे उपर रोक लगा देनी चाहिएदी है, नूकलियर दवाईया या रेडियेशन्स गित्सा जेड़ी है वो समय हमेशा सावदानी वर्तनी चाहिदी है फिर लेबार्टरी विच यानि की पुर्योक्षाला विच कम्स कर दे होए भी सुरख्या कवच जरूर पैणना चाहिदा है ते जड़े न्युक्लियर प्लांट्स ने उत्थे दी उसारी अते उत्थे कारज परणाली दीजड़ी सुरख्या है वो सुरख्या दीन होनी चाहिदी है